Hello guys, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। This is my first video और इस चैनल पर ऐसे ही आपको कई नॉवेल्स और पोएम्स की डिटेल एनालिसिस और समरीज मिलते रहेंगे। और अगर आप यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हैं तो ये आपके लिए और भी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में मैंने ब्लॉगर की लिंक दी है जहां से आप इस नॉवेल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स और इंग्लिश समरी भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Untouchable के बारे में, जिसे Mulk Raj Anand ने लिखा है, जो इंग्लिश नोवेल के मामले में बहुत बड़े इंडियन नॉवेलिस्ट थे। ये नोवेल पब्लिश हुआ था 1935 में। उसके पहले इसे 19 पब्लिशर्स के द्वारा रिजेक्ट किया और कई रिवीजन से भी गुजरना पड़ा था और एट लास्ट ये पब्लिश हुआ। अब बात करते हैं Untouchable के कैरेक्टर्स की। तो सबसे पहला कैरेक्टर है बाखा का, और बाखा के ही चारों ओर ये पूरी स्टोरी घूमती है। दूसरा दूसरा कैरेक्टर है लाखा का, जो बाखा के पिता और शहर के स्वीपर के जमादार हैं। इनका कोई सिग्निफिकेंट रोल तो नहीं है, लेकिन ये एक रिमार्केबल कैरेक्टर है। थर्ड कैरेक्टर है राखा, जो लाखा का छोटा भाई है और लाखा से बिल्कुल उल्टा है। बिल्कुल ही अनहाइजीनिक वे में रहता है, फटी हुई शर्ट पहनता है और उसकी बहती नाक हमेशा ही मक्खियों को इनवाइट करती है। और अब इन दोनों की एक बहन भी है जो हमारा चौथा और मेन कैरेक्टर है, जिसका नाम सोहिनी है। वो पतली और सुंदर है, चूँकि वो एक स्वीपर की बेटी है, वो गंदगी में रहती है, लेकिन तब भी उसमें एक अलग चार्म है। हमारा अगला कैरेक्टर है कर्नल हचिनसन का, जो सैल्वेशन आर्मी के चीफ है। इनका काम नॉन क्रिश्चियन लोगों को क्रिश्चियन में तब्दील करना है और मिशनरी को लगता है बाखा को क्रिश्चियन बनाना बेहद आसान है, इसलिए कर्नल उस पर बहुत काम करते हैं और बाखा के साथ बड़ी सिंपैथी दिखाते हैं। हमारा नेक्स्ट कैरेक्टर है पंडित कालीनाथ, जो एक इल ह्यूमर्ड ओल्ड डेविल है। उसके मोरल वीकनेस से हमें ये भी पता चलता है कि वो कोई स्पिरिचुअल पर्सन नहीं है। इसके अलावा भी स्टोरी में कई कैरेक्टर्स हैं। हविलदार चरत सिंह, जो फेमस हॉकी प्लेयर थे, इन्हें पाइल्स की शिकायत थी और वो बाखा को इसका कारण मानते थे। इकबाल नाथ चारसर, जो नोवेल के अंत में अपीयर होते हैं और एक पोएट और नवन युग के एडिटर जनरल रहते हैं। आर एन बशीर, जो एक एंग्लोफाइल है और हर चीज़ जो ब्रिटिश है उससे बहुत इन्फ्लुएंस है। उसके बाद हमारा आखिरी कैरेक्टर है गुलाबों का, जो एक रियल लाइफ कैरेक्टर है, जिसका एक हिंदू जेंटलमैन के साथ इलिसिट रिलेशन रहता है। वो सोहिनी से काफ़ी जेलस भी रहती थी, क्योंकि सोहिनी दिखने में गुलाबों से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव थी। तो ये थे Untouchable के सारे मेजर और माइनर कैरेक्टर्स। अब हम बात करते हैं स्टोरी की। नोवेल सोसाइटी के डिस्क्रिप्शन के साथ शुरू होता है, जो बुलाशा नाम के शहर में बाहरी इलाके में कहीं पड़ता है, जहाँ आउटकास्ट, वॉशरमैन, स्कैवेंजर, कॉबलर रहते हैं, जिन्हें हिंदुओं के कारण बहुत सफ़र करना पड़ता है और वहाँ बड़ी ही गंदी स्मेल आती है और डिस्गस्टिंग सा लुक है। और इनके पास ना तो सोना है ना चांदी है, बस झुग्गी झोपड़ी है और कुछ पालतू जानवर। बाखा जो कहानी का नायक है, अपने पिता लाखा और छोटे भाई बहन राखा और सोहिनी के साथ इसी गंदी बस्ती में रहता है। वह एक अठारह साल का नौजवान लड़का है जिसकी माँ बहुत पहले ही गुजर चुकी है और पिता के कमज़ोर पड़ने से घर की सारी जिम्मेदारी बाखा पर आ जाती है। बाखा बहुत ही कम पैसे कमा पाता है और उन्हें आउटकास्ट होने के कलंक और उसके कारण बहुत दुख झेलने पड़ते हैं। अच्छा, ये जो बाखा है इसके बहुत से अलग से ही पैशन है। उसे इंग्लिश क्लोथ्स पहनना पसंद है, वो इंग्लिश सोल्जर्स की नकल करता है, जबकि उसके पिता को ये सब पसंद नहीं और रामचरण भी उसका उसके इस शौक़ के कारण मजाक उड़ाता है। पर बाखा बहुत तरीक़ों से अपनी कम्युनिटी के लोगों से अलग है। वो कास्ट सिस्टम का विरोध करता है और अपनी स्वीपर की ड्रेस फेंक कर विरोध व्यक्त करता है। कहानी आगे बढ़ती है। बाखा अपने बिस्तर पर लेटा करवटें बदल रहा है, तभी हवे तभी हवलदार चरत सिंह के चिल्लाने की आवाज़ आती है, ओए बाख्या, बदमाश स्वीपर के बेटे, आओ और मेरे लिए लैट्रिन साफ़ करो। एक भी इतनी साफ नहीं कि उसके पास भी जा सके। मैंने सारी जगह देख लिया और तुम्हारे कारण ही मुझे पाइल्स की बीमारी हुई है। आगे आनंद बताते हैं, बाखा अपने लोगों से बिल्कुल अलग है। वो दयालु है, दिखने में काफ़ी सेंसिटिव और इंटेलिजेंट है। चरत सिंह उसे एक ब्रांड न्यू हॉकी स्टिक देता है और ये उसे एक बून के जैसा लगता है। कहानी आगे बढ़ती है। बाखा अपनी सुबह की शिफ्ट का काम ख़त्म कर घर वापस आता है। वो भूखा और प्यासा है, उसने सुबह से कुछ नहीं खाया। सोहिनी चूल्हा जलाने की कोशिश करती है, लेकिन फ्यूल वेट होने के कारण वो फेल हो जाती है। उसे पता चलता है कि घर में पानी भी ख़त्म है। तब वो घड़ा लेकर कुएं पर जाती है, जहां हिंदू लोग कुएं में पानी भरते हैं। और ये आउटकास्ट कुएं के चारों ओर किसी दयालु की बाट जो होते हैं कि कोई उनके घर में भी पानी डाल देगा। फॉर्चुनेटली वहाँ एक हिंदू प्रीस्ट पहुँचता है जो कब्ज़ की शिकायत से छुटकारा पाने के लिए घड़े से पानी निकालता है और उसकी फोम लाइक बॉडी पर मोहित होकर उसके घरों में पानी भर देता है। सोहिनी घर आती है। लाखा उसे देर से आने के लिए डांटता है, लेकिन वो अपने फादर की बात पर ध्यान नहीं देती है और चाय नाश्ता बना सभी को बांटती है। फिर बाखा अपने पिता के कहने पर काम करने चला जाता है। बाखा अपने घर से शहर की ओर निकल पड़ता है। वो बड़े ही प्लेफुल मूड में है और ख़ुद में ही गाना शुरू कर देता है। फिर उसे एहसास होता है कि रामचरण और छोटा उसे ही देख रहे हैं। उसे उसे थोड़ी शर्म आती है और साथ ही बाखा को पता चलता है कि रामचरण की बहन की शादी होने वाली है। छोटा उसे काम करने को कहता है, लेकिन बाखा ये कहकर टाल देता है कि उसे बहुत काम है, उसके पिता बीमार हैं, लेकिन वो दिन को होने वाले हॉकी गेम में पार्टिसिपेट करने के लिए तैयार हो जाता है।
फिर आगे चलकर वो एक बीटल शॉप से सिगरेट पैकेट खरीदता है, लेकिन उसे वहाँ भी नहीं बख्शा जाता और लास्ट में उसे हाथ जोड़कर शॉपकीपर से पूछना पड़ता है कि वो पैसे कहाँ रखे और शॉपकीपर आगे लगे एक बोर्ड की तरफ इशारा कर देता है। बाखा आगे बढ़ता है, कुछ स्वीट्स जो वो दुकान पर लेता है वो उसके मज़े ही ले रहा था कि उसकी ये कल्पना जल्द ही ख़त्म हो जाती है, जब एक हिंदू उसे खुद को पॉल्यूट करने का इल्ज़ाम लगा गाली देता है और उसे स्लैप कर देता है और बाखा को गुस्सा सा आ जाता है, लेकिन फिर उसे याद आता है कि वो एक आउटकास्ट है और उसे अपने आने की गतिविधि को अनाउंस करना चाहिए जब वो पब्लिक रोड पर हो। आगे वो अपनी टर्बन ठीक करता है और रास्ते में उसे एक बुल दिखता है जिसे हिंदू सम्मान के साथ टच कर रहे होते हैं और वो सोचता है ये जानवर जो इतनी गंदी स्मेल कर रहा है और रोड पर गोबर करता है, इसके लिए ये लोग हम आउटकास्ट के मुकाबले ज़्यादा दयालु स्वभाव रखते हैं। उसे ये बात बड़ी अटपटी सी लगती है। आगे बाखा मंदिर पहुंचता है। इतना भव्य विशाल मंदिर, वहाँ बज रहे घंटे, राम राम श्री राम, कई तरह के मंत्र, ये सारे उसे मंत्र मुग्ध करते हैं और उसमें डिज़ायर होती है अंदर जाकर मंदिर को देखने की, लेकिन वो खुद को रोक लेता है। वह कोर्टयार्ड को साफ़ करता है, कूड़ा इकट्ठा कर उसमें आग लगाता है और उसकी मंदिर के अंदर जाने की इच्छा और स्ट्रांग हो जाती है। वो खुद को रोक नहीं पाता है और आगे बढ़ता है। एक पल को लड़खड़ाता है, फिर संभलता है और आगे जाता है और वहाँ वो भगवान की मूर्ति देखता है जो पंडित और कई लोगों के द्वारा घिरे हुए रहती है। वो रिदम और मंदिर के मेलोडियस सॉन्ग से इतना इन्फ्लुएंस होता है कि स्वयं ही अपने दोनों हाथ को जोड़कर भगवान को प्रणाम करता है। लेकिन तभी आवाज़ आती है, पॉल्यूटेड पॉल्यूटेड पॉल्यूटेड, और वो इतना डर जाता है कि वो इस पोजीशन से चाहकर भी नहीं बदल निकल पाता। वो चिल्लाना चाहता है पर उसका गला सूख गया है। एक पल के लिए उसे ऐसा लगता है जैसे वो मर गया हो, पर तभी सारे पुजारी और मंदिर के लोग वहाँ आ जाते हैं, उस पर बहुत चिल्लाते हैं, उसे बेइज्जत करते हैं और यह दृश्य बड़ा ही मार्मिक है। कहानी आगे बढ़ती है और बाखा को पता चलता है कि पंडित कालीनाथ ने उसकी बहन सोहिनी को मोलेस्ट करने की कोशिश की है। हालांकि वो अपने मोडेस्टी को बचाने में सफल हो जाती है। बाखा बहुत गुस्सा आ जाता है और बदले की भावना से भर पंडित को पनिश करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन सोहिनी उसे रोक लेती है और उसे पूरा किस्सा सुनाकर आश्वस्त करती है। बाखा सोहिनी को घर जाने को कहता है। चूँकि वो मेंटली शैटर्ड फील कर रही होती है, वो अपने मुंह को साड़ी से ढककर घर जाती है, पर बाखा को आज रात के खाने का इंतज़ाम करना है। वह ब्रेड के लिए हर दरवाजे पर जाकर भीख मांगता है। वो डिप्रेस्ड है, फ्रस्ट्रेटेड, ह्यूमिलिएटेड और टॉर्चर्ड है। वो बोलता है, माई, इस स्वीपर के लिए रोटी दे दो। एक औरत उसे फटकारती भी है क्योंकि वह उसके डोर पर बैठता है।
जैसे ही वो आगे बढ़ता है, एक औरत अपने रूफ से ही उसकी तरफ ब्रेड फेंकती है, पर वो उसे पकड़ नहीं पाता और फिर उसे गंदगी से उठाना है। वह और खाने की तलाश में नहीं जाता। सुबह का जितना गुस्सा था वह उसकी सोल को पहले से ही बहुत पीड़ा दे रहा था और इस फ्रेश इंसल्ट ने उसके दुख को और बढ़ा दिया। वह सब कुछ भूल जाना चाहता है, लेकिन ये सब उसकी लाइफ का ही एक पार्ट बन गया है और उसके पास और कोई रास्ता नहीं है। उसे इतनी भूख लगी है कि वो सड़ा मांस भी खा सकता है। वह पसीने से तर होकर घर की ओर जा रहा है। वह ब्रेड को अपनी आर्म्स में दबाकर ले जा रहा है क्योंकि लाखा ब्रेड के बारे में पूछेगा, क्योंकि आज सोहिनी ब्रेड इकट्ठा करने जो नहीं गई। और इस तरह से कहानी का अंत हो जाता है। तो ये थी गाइस कहानी Untouchable की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you guys.